नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 9 सितंबर शुक्रवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। बीकानेर जिला परिषद सदस्य 10 लाख की घूस लेते गिरफ्तार। पुष्कर में ड्रेन कार्य के लिए 11 करोड़ रुपए की स्वीकृति। देश में एक सी पैकिंग में मिलेगी रासायनिक खाद। 88 किलो बादाम, 22 किलो पिस्ता किया सील। एफएसएल भेजे गए सैंपल। पीछे की सीट बेल्ट नहीं लगाया तो एक हजार रुपए का होगा जुर्माना। और अब खबरें विस्तार से सुनिए। बीकानेर में जिला परिषद के एक सदस्य को 10 लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने दबोच लिया है। कार्रवाई को पूरी तरह से गुप्त रखा गया है। फिलहाल इतनी पुष्टि हो सकी है कि वार्ड संख्या 16 के सदस्य पुरखा राम को रिश्वत लेते एसीबी ने गिरफ्तार कर लिया है। एसीबी के पुलिस अधीक्षक देवेंद्र बिश्नोई ने मीडिया को बताया कि जिला परिषद में किसी काम के बिल को पास करवाने के लिए 21 लाख रुपए की डिमांड की गई थी। इसी के तहत पहली किश्त के रूप में 10 लाख रुपए का भुगतान किया जा रहा था। पीड़ित पक्ष ने इस आशय की शिकायत एसीबी से की थी। जांच पड़ताल के बाद गुरुवार दोपहर उसे रिश्वत की राशि के साथ पुरखा राम के पास भेजा गया, जहां रिश्वत राशि हाथ में लेने के साथ ही एसीबी की टीम ने दबोच लिया। पुरखा राम को फिलहाल हिरासत में लेकर थाने ले जाया गया है। अजमेर राजस्थान स्वायत्त शासन विभाग के निदेशक हरदेश कुमार शर्मा ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बजट घोषणा के तहत अजमेर जिले के पुष्कर में ड्रेन कार्य के लिए 11 करोड़ रुपए की स्वीकृति प्रदान की है। पुष्कर सरोवर को गंदे पानी से मुक्ति के लिए राजस्थान पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष धर्मेंद्र राठौड़ प्रयासरत थे और आज उन्होंने 11 करोड़ की वित्तीय स्वीकृति जारी करने पर हर्ष व्यक्त करते हुए इसका स्वागत किया है। देश में अगले महीने से यूरिया, डीएपी, एनपीके, पोटाश इत्यादि सभी तरह के रासायनिक उर्वरक एक जैसी पैकिंग में उपलब्ध होंगे। यूरिया पीले बैग में ही मिलेगी, डीएपी हल्के हरे, एनपीके गहरे हरे और एमओपी हल्के गुलाबी बैग में ही मिलेगी। एक देश एक उर्वरक थीम को लेकर केंद्र सरकार ने हाल ही में एक सर्कुलर जारी किया है। जयपुर में नकली ड्राई फ्रूट्स बेचने वाले व्यापारियों के खिलाफ सीआईडी ने कार्रवाई की। जयपुर के दीनानाथ की गली में स्थित ड्राई फ्रूट मार्केट में संचालित बालाजी ट्रेडर्स एवं महेश ट्रेडर्स की दुकानों पर भारी मात्रा में अनुपयोगी ड्राई फ्रूट्स मिले, जिनमें से 88 किलो मिश्रित व अनुपयोगी बादाम कतरन व 22 किलो मिश्रित व अनुपयोगी पिस्ता कतरन सीएमएचओ की टीम ने जब्त किए। एडीजी क्राइम रवि प्रकाश ने बताया कि सीआईडी जयपुर की स्पेशल टीम को अवैध खाद्य पदार्थ बेचने वालों के खिलाफ मुखबिर से सूचना मिली थी।
साइरस मिस्त्री हादसे के बाद सड़क सुरक्षा को लेकर चर्चाएँ जोरों पर हैं। एक तरफ जहाँ गाड़ियों में छह एयरबैग लगाने की बात हो रही है, तो वहीं सड़क की गुणवत्ता और उस पर यातायात को लेकर नई तरह की बहस हो रही है। इस बीच बीमा कंपनियों ने भी सड़क सुरक्षा को लेकर कमर कस ली है। सड़क परिवहन और राज्य मार्ग मंत्री नितिन गडकरी कह चुके हैं कि अब पिछली सीट पर बैठने वालों को भी बेल्ट लगाना होगा, अन्यथा जुर्माना किया जाएगा। केंद्रीय मंत्री को भले ही यह बात नहीं लग रही हो, लेकिन केंद्रीय वाहन अधिनियम धारा 138 उपधारा 3 के तहत पीछे की सीट पर बैठने वाले को सीट बेल्ट लगाना अक्टूबर 2002 से अनिवार्य कर दिया गया था। धौलपुर के बसेड़ी पंचायत समिति सभागार में गुरुवार को संभागीय आयुक्त सांवरमल वर्मा ने जन सुनवाई की। उन्होंने कहा कि प्रशासन के अधिकारी एवं स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी एवं कर्मचारी मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना को गंभीरता से लें। उन्होंने कहा कि योजना पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सीधी नजर बनाए हुए हैं, किसी भी तरह की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने उपखंड अधिकारी सुभाष यादव व ब्लॉक सीएमएचओ डॉक्टर महेश बंसल से योजना में प्रगति के निर्देश लिए। राजस्थान सरकार बड़े जोर शोर के साथ 9 सितंबर को इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना शुरू करने जा रही है, लेकिन शहरों में इस योजना में काम करने वाले ही नहीं मिल रहे हैं। बात करें राजधानी की तो यहाँ लोगों को जॉब करने के लिए अफसर फोन कर तैयार कर रहे हैं। दरअसल राजधानी में बुधवार तक करीब 5,700 लोगों ने जॉब कार्ड बनवाए हैं। इनमें जॉब करने के लिए डिमांड डेढ़ हजार लोगों की ही आई है। इनमें भी कई लोगों की डिमांड का समय खत्म हो चुका है। ऐसे में निगम अधिकारी ऐसे लोगों को फोन कर फिर से डिमांड भरने के लिए कह रहे हैं। पंजाब सरकार ने धान की पराली को जलाने से होने वाले प्रदूषण को रोकने के लिए अहम फैसले लिए हैं। इससे प्रदूषण की समस्या से काफी हद तक निदान की संभावना जताई जा रही है। सरकार ने किसानों को धान की पराली एवं अवशेष को संभालने के लिए कृषि यंत्रों का सीधा लाभ मिल सके, यह सुनिश्चित करने के लिए अधिकारियों को निर्देश दिए। इसके लिए कृषि मंत्री कुलदीप सिंह धालीवाल ने कृषि यंत्र बनाने वाली कंपनियों के प्रतिनिधियों के साथ बैठक की। संक्रमण और सामान्य बीमारियों से बचने के लिए राजस्थान के लोग एंटीबायोटिक दवाओं का जमकर इस्तेमाल कर रहे हैं। सालाना 20,700 करोड़ के दवा कारोबार में 1,937 करोड़ सिर्फ एंटीबायोटिक्स का है। राज्य में सबसे ज्यादा बिकने वाली antibiotic amoxicillin plus clavulanic acid, azithromycin और सेफिक्सिम है। कुल एंटीबायोटिक कारोबार में इनका हिस्सा 11.9% है। विशेषज्ञों का मानना है कि इनका उपयोग अगर इसी तरह अंधाधुंध चलता रहा तो आने वाले समय में एंटीबायोटिक रेसिस्टेंट बड़ा खतरा होगा।
पैदावार बढ़ने की उम्मीद से सोयाबीन के दाम महीने भर में एक हजार रुपये प्रति क्विंटल तक गिर गए हैं। सोयाबीन व्यापारियों के अनुसार नई फसल के भाव पाँच हजार रुपये क्विंटल से नीचे खुल सकते हैं और भाव लुढ़क कर पैंतालीस सौ रुपये तक भी आ सकते हैं। विदेशी बाजार में खाद्य तेलों के दाम गिरने के बीच सरकार द्वारा देश में भी खाद्य तेल के भाव में और कमी आने पर जोर देने के कारण भी सोयाबीन की कीमतों में नरमी आई है। सोयाबीन कारोबारियों ने बताया कि इस साल सोयाबीन की पैदावार बढ़ने के साथ ही इसकी गुणवत्ता भी बेहतर रहने की उम्मीद है। राजस्थान में अजमेर जिले के किशनगढ़ विधायक सुरेश टाक आज मोटरसाइकिल से गिरकर गंभीर रूप से घायल हो गए। श्री टाक किशनगढ़ के ऐतिहासिक बालाजी मेले में मंदिर से लहरिया रस्म अदायगी करने के बाद मोटरसाइकिल पर लौट रहे थे कि बाइक की पिछली सीट पर लगे कैरियर टूटने से चलती गाड़ी से गिरकर चोटिल हो गए। उनके शरीर पर अंदरूनी चोट की जानकारी मिली है। राजस्थान में जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव डॉक्टर सुबोध अग्रवाल ने जल जीवन मिशन जेजेएम के तहत जिला स्तर पर नियोजित सहयोगी संस्थाओं द्वारा अपने कार्य में लगातार बढ़ती जा रही उदासीनता को गंभीरता से लेते हुए संस्थाओं के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। अलवर के बहरोड के गांव अनंतपुरा स्थित सीआईएसएफ ग्राउंड पर अलवर, धौलपुर व भरतपुर के युवाओं के लिए 10 सितंबर से अग्निवीर सेना भर्ती शुरू होगी। रात 12 बजे से भर्ती ग्राउंड पर एंट्री मिलना शुरू होगा। रात 2 बजे से दौड़ शुरू हो जाएगी। सुबह 9 बजे तक दौड़ पूरी हो जाएगी। भर्ती में आने वाले अभ्यर्थियों की बायोमेट्रिक एंट्री होगी, जिसके चलते कोई भी फर्जी कैंडिडेट दौड़ में शामिल नहीं हो सकेगा। श्रीगंगानगर में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने गुरुवार शाम रिवर्स ट्रैप की एक कार्रवाई सफलतापूर्वक संपन्न करते हुए सरकारी अस्पताल के डॉक्टर रोहित चौधरी को रिश्वत के अस्सी हजार रुपए ऑनलाइन एप्लीकेशन फोन पे द्वारा परिवादी को वापस करते ही दबोच लिया। जयपुर में एसीबी ग्रामीण के प्रभारी अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक आहद खान के निर्देशन में डीएसपी संजय कुमार और सीआई मानवेंद्र सिंह की टीम ने सदर थाना अंतर्गत हनुमानगढ़ मार्ग पर रिको के नजदीक फ्लाईओवर के पास एक होटल में अंजाम दी। सूत्रों ने बताया कि डॉक्टर चौधरी को काबू करने में एसीबी की टीम को कुछ मशक्कत भी करनी पड़ी। मौके पर एसीबी की श्रीगंगानगर में द्वितीय चौकी के प्रभारी डीएसपी वेद प्रकाश लखोटिया और अन्य एसीबी के कार्मिक भी मौजूद रहे। गिरफ्तार किया गया डॉक्टर रोहित चौधरी हनुमानगढ़ जिले में पीलीबंगा के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र का चिकित्सा अधिकारी प्रभारी है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार शाम आठ बजे इंडिया गेट के सामने कर्तव्य पथ का उद्घाटन किया। वे शाम सात बजे कर्तव्य पथ पहुंचे। सबसे पहले उन्होंने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा का अनावरण किया। 19 महीने तक लगातार चले काम के बाद सेंट्रल विस्टा एवेन्यू बनकर तैयार हुआ है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।